हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं पास्ट सिंपल और पास्ट परफेक्ट टेंस में क्या डिफरेंस है। काफ़ी स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं कि कहाँ पर हम डिड का यूज करें, कहाँ पर हम हैड का यूज करें। जब हम बातें करते हैं तो हमें ध्यान नहीं रहता है कि हम कहाँ हैड लगाएं और कहाँ डिड लगाएं। अभी तक जो भी आपने सीखा है उसको बिल्कुल पीछे छोड़ दीजिए। आज आप जो सीखने वाले हैं बिल्कुल न्यू सीखने वाले हैं और आपको डिफर पता चल जाएगा कि कहाँ पर हमने डिड का यूज करना है और कहाँ पर हमने हैड का यूज करना है। तो देखते हैं, वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। पास्ट सिंपल और पास्ट परफेक्ट सभी ने पढ़ा हुआ है। पहले बात कर लेते हैं पास्ट सिंपल जो होता है और पास्ट परफेक्ट जो टेंस होता है वो दोनों ही हमारा स्टोरी टेलिंग के लिए काम आता है, यानी कि स्टोरी टेलिंग के लिए दोनों का यूज क्या होता है, स्टोरी टेलिंग के लिए। दूसरा पॉइंट ये याद रखना है आपने, जब पास्ट सिंपल होता है, पास्ट सिंपल जो टेंस होगा आपका वो ऑलवेज सिंगल क्लोज में आएगा, यानी कि सिंगल क्लोज क्या होता है, सेंटेंस में एक ही सब्जेक्ट हो और एक ही वर्ब हो, वो होता है हमारा सिंगल सेंटेंस, यानी कि जिसमें एक ही सब्जेक्ट के बारे में बात की जाए, एक ही वर्ब के बारे में बात की जाए, ऑब्जेक्ट के बारे में बात की जाए। ओके, जैसे मैंने यहाँ सेंटेंस लिया, मैंने खाना खा लिया। अब यहाँ मैं था भी लगा सकती हूँ, चलो मैंने ये लगा दिया, मैंने खाना खा लिया था। अब मैंने यहाँ पर लिखा आई एट द फूड, फिर मैंने लिखा हैड ईटन फूड। अब कुछ स्टूडेंट कहेंगे यहां पर आया है लिया था, लिया था, किया था, दिया था, जिस भी सेंटेंस के लास्ट में ये आ जाता है, चुका था, चुकी थी, चुके थे, वो हमारा पास्ट परफेक्ट होता है। लेकिन आपने ये रटना नहीं है, सिचुएशन को समझना है। अब सिचुएशन पे आ जाते हैं। ये सेंटेंस आपका रॉन्ग होगा और ये आपका राइट होगा। अब ये रॉन्ग क्यों होगा वो देख लेते हैं। मैंने कहा था जब सिंगल सेंटेंस बोलना हो, मैंने खाना खा लिया था। आप देखो मैंने खाना खा लिया, hindi पे नहीं जा रहे हम। किसी ने पूछा क्या तुमने खाना खा लिया? हाँ मैंने खाना खा लिया, बात वहीं फिनिश। जैसे मम्मी ने कहा बेटा तुमने खाना खा लिया? हाँ मम्मी मैंने खाना खा लिया। खा लिया था या खा चुका था, यहाँ बात नहीं हो रही है, केवल ये बात है कि आपने, उन्होंने क्वेश्चन किया और आपने जवाब दिया एक सेंटेंस में। अगर मैं यहाँ बोलती हूँ आपके आने से पहले मैंने खाना खा लिया था, तो यहाँ पर आपके आने से पहले, आपके आने से पहले मैंने खाना खा लिया था। अब इसमें दो सेंटेंस है, कोई काम पहले ही हो चुका था, मैंने पहले खाना खा लिया था। जब ये खाना खाने की बात आई तो इससे पहले कोई काम हुआ है, यानी जब तक आप नहीं आए थे उससे पहले मैंने खाना खा लिया था। जब दो क्लोज होंगे तो आप आंख बंद करके पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज करेंगे, लेकिन जब एक क्लोज की बात होगी तो आप सिंपल पास्ट का यूज करेंगे। केवल ये छोटी सी बात आपने याद रखनी है, आपको डिटेल में बताने वाली हूँ, आपको इस वीडियो में सब कुछ समझ आ जाएगा। तो मैंने सेंटेंस बनाए, मैंने खाना खा लिया था, I had eaten food before you came, आपके आने से पहले। जिस भी सेंटेंस में आ जाए से पहले, मैंने एक सेंटेंस यहां पर लिया, मैंने बता दिया था, यानी मैंने बता दिया था। अगर मैंने यहां बताया पास्ट सिंपल में I told, उसे बता दिया था I told him. अगर मैं यहां बोलती हूँ मैंने उसे पहले ही बता दिया था। कई बार ऐसा होता है हमें सेंटेंस से बताना नहीं होता कि दो क्लोज है, लेकिन वो जो सेंटेंस होता है उसकी बोलने के सेंस से हमें पता चलता है ये काम पहले हो गया। मैंने बता दिया था I told him, मैंने उसे बता दिया था। अगर मैं यहाँ बोलती हूँ मैंने उसे पहले ही बता दिया था, तो I had already told him. पहले की सेंस यानी जिस भी सेंटेंस में से पहले आ जाए वहां पर चाहे दो क्लोज हो चाहे सिंगल सेंटेंस हो, लेकिन सेंटेंस के सेंस क्या दे रही है, पहले ही कोई काम, सेंटेंस के सेंस क्या दे रही है, पहले ही कोई काम हो चुका था। तो इस सेंस में आप हैड का यूज करेंगे, राइट। अब बात आती है, मैंने यहां पर आपसे कहा, ये मैं रब कर देती हूं, मैंने आपसे ये कहा कि हम जो भी यहाँ काम कर रहे हैं प्रेजेंट में कर रहे हैं, राइट। जैसे यहाँ हमारा प्रेजेंट है, ये हमारा फ्यूचर हो गया, और यहाँ पे जो है ये हमारा पास्ट है। अब पास्ट के दो पार्ट हैं, ये यहां तक पास्ट है हमारा पास्ट, ध्यान से समझना, ये हमारा प्रेजेंट है, ओके। जब प्रेजेंट के तुरंत कोई काम हुआ यानी जस्ट पास्ट, और ये मोर पास्ट। जब हम जस्ट पास्ट की बात करते हैं, प्रेजेंट के जस्ट पास्ट की, तो वहां पर हम सिंपल प्रेजेंट का यूज करेंगे। यहां पर हम सिंपल, सॉरी, यहां पर हम सिंपल पास्ट के यूज करेंगे। जस्ट पास्ट की बात करेंगे तो ठीक है। अगर हम मोर पास्ट की बात करते हैं तो हम पास्ट परफेक्ट का यूज करेंगे।
राइट। आप देखना ये जो जस्ट पास है वो पास्ट जो परफेक्ट उसमें आ रहा है ना प्रेजेंट से, जब यहाँ तक हम जाएँगे तो ये टॉपिक भी यानी कि ये पॉइंट भी इसमें इंक्लूड रहेगा, इसमें इंक्लूड रहेगा। जब जस्ट पास इसमें इंक्लूड रहेगा तो इट मीन्स इसमें दो क्लोज होंगे, यहाँ तक का काम फिर यहाँ से यहाँ तक का काम। तो आपने ये चीज ध्यान रखनी है। अगर आपने मोर पास्ट की बात करनी है तो पास्ट परफेक्ट में सेंटेंस बनाएँगे, अगर आपने जस्ट पास्ट की बात करनी है तो आप पास्ट सिंपल में बनाएँगे। अब बात आती है सिचुएशन की। अब सिचुएशन क्या होती है, अपने दोस्त के घर गई कल, राइट, तो मैं कैसे बोलूंगी I went to my friend house. उसके बाद मैंने दरवाजा खटखटाया, आई नॉक द डोर। तो ये क्या हुआ, हम सिंपल पास्ट में बोल रहे हैं। उसने दरवाजा खोला तो हम बोलेंगे ही ओपन द डोर। तो मैंने देखा, आई सा कि वह घर पर अकेला था, वह घर पर अकेला था, तो आप क्या बोलोगे, he was alone at home. फिर मैंने कहा तुम्हारी मम्मी कहाँ है, तो उसने क्या कहा, मम्मी मंदिर गई है, मम्मी मंदिर गई है, पापा उसके ऑफिस गए हैं, भाई स्कूल गया है। यहाँ पर हमें पास्ट परफेक्ट की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर हम सेंटेंस जो बनाएँगे वो पास्ट परफेक्ट से बनाएँगे। क्यों? मेरे आने से पहले मम्मी मंदिर जा चुकी थी, मंदिर चली गई थी, यानी कि जब मैं रास्ते में थी तो उसकी मम्मी मंदिर चली गई थी, उसके पापा ऑफिस चले गए थे और भाई स्कूल चला गया था, राइट। तो जो मेरी आंखों के सामने काम हुआ, मैंने दरवाजा खटखटाया, उसने दरवाजा खोला, मैं सोफे पे बैठी या कुछ भी है, वो सब काम क्या हो रहा है, मेरी आंखों के सामने हो रहा था। लेकिन मैं उस टाइम की बात नहीं कर रही हूँ, मैं किसी दूसरे दिन अपने दोस्त को बता रही हूँ कि मैं यार कल उसके घर गया था, ऐसे ऐसे हुआ। स्टोरी टेलिंग में ही दोनों सेंटेंसेस का यूज होता है, ये ध्यान रखेंगे आप। अब बात आती है उसकी मम्मी मंदिर चली गई थी या मंदिर गई थी। सेंटेंस में चुका चुकी गई गए कुछ नहीं देखना आपने, मंदिर गई थी यानी कि आपके आने से पहले गई थी। तो मेरे पहुंचने से पहले, मेरे पहुंचने से पहले उसकी मम्मी मंदिर गई थी, जा चुकी थी, कुछ भी आप लगा सकते हैं। आपने सेंटेंस में पढ़ा है ना टेंसेस में कि जिसके लास्ट में आ जाए थी, आ ई ए और थी आ जाए तो वो हमारा पास्ट परफेक्ट होता है। यहां पर दो क्लोज हैं, मेरे पहुंचने से पहले उसकी मम्मी मंदिर जा चुकी थी या गई थी। अब यहां पे बात आती है his mother had gone to the temple before, his mother had gone to the temple before I reached there. यानी वहां पहुंचने से पहले उसकी मम्मी मंदिर चली गई थी, जा चुकी थी, गई हुई थी। जिस भी सेंस में आप सेंटेंस को बनाए, hindi को नहीं पकड़ना, सिचुएशन देखना। मैंने सिचुएशन बताई आपको कि जब ऐसी सिचुएशन आएगी तो आप हैड का यूज करेंगे। उसकी मम्मी मंदिर गई, his mother went to temple. जब आपने ऐसा सेंटेंस बोलना है तो उसके आगे और पीछे कोई ना कोई काम जरूर हुआ होगा, तभी तो आप ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं। बस एक चीज ध्यान रखनी है आपने, single clause, past simple, double clause, past perfect, right. Situation ये थी। अब हम सिंपल पास्ट की बात करते हैं। जैसे मैंने कहा मैं गया, तो सिंपल बनाएंगे आप I went, right. इसका हमारा स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट, वर्ब की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। मैं यानी सब्जेक्ट, सेकंड फॉर्म गो की वेंट, मैं गया। अगर मैंने यहाँ पास्ट परफेक्ट की बात करती हूँ, वह पहले ही जा चुका था, पहले ही जा चुका था या पहले ही चला गया था, ऐसे ही बोल सकते हो आप। जब आ जाए पहले ही, he had already gone. अब इसमें आप कहोगे मैम इसमें तो डबल क्लोज है नहीं, तो आपने यहां पर हैड क्यों लगाया? मैंने आपको बताया ना, जब आ जाए पहले ही, ऑलरेडी वर्ड जहां भी आ जाएगा वहां आप समझ जाएंगे कि ये पास्ट परफेक्ट में बनेगा, पास्ट सिंपल में नहीं बनेगा, राइट। I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा कि कहां पर आपने सिंपल पास्ट का यूज करना है और कहां पे आपने पास्ट परफेक्ट का यूज करना है। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो और आपके लिए हेल्पफुल रही हो, कुछ भी आपको सीखने को मिला हो, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।